हम Akashvani की पूर्वोत्तर सेवा से बोल रहे हैं। श्रोता हमारे कार्यक्रम अपने रेडियो सेट्स के अलावा डीटीएच और live mobile application news on AIR पर सुन सकते हैं। आज रविवार है और आज के दिन इस समय हम लेकर उपस्थित होते हैं स्वास्थ्य से संबंधित हमारा साप्ताहिक कार्यक्रम डॉक्टर से मिलिए। आज इस कार्यक्रम में एक्सपर्ट के तौर पे निया हॉस्पिटल Shillong की Dr Rehana parveen हमारे स्टूडियो में आमंत्रित है और इनसे हमारी बातचीत केंद्रित होगी गाउट बीमारी के बारे में। गाउट क्या है, यह कैसे होता है, इसके प्रकार, इलाज और सावधानियाँ, इन सभी पर हम विस्तार से डॉक्टर साहिबा से जानकारी लेंगे। यदि आप भी इस कार्यक्रम से जुड़कर इस विषय पर किसी भी प्रकार की जानकारी चाहते हैं तो हमारे स्टूडियो के टेलीफोन नंबर 2502012 पर कॉल कर डॉक्टर साहिबा से बात कर पा सकते हैं। पर याद रहे, टेलीफोन नंबर के पहले Shillong का एसटीडी कोड 0364 अवश्य लगाएं। हमारे कई श्रोताओं ने व्हाट्सएप के माध्यम से भी हमें अपने प्रश्न भेजे हैं। हम उन्हें भी अपने इस कार्यक्रम में शामिल कर डॉक्टर साहिबा से उनके भी जवाब लेने की कोशिश करेंगे। Dr Rehana parveen, नमस्कार और आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम डॉक्टर से मिलिए में। सर्वप्रथम हम सिंपल वर्ड्स में आपसे समझना चाहेंगे कि गाउट क्या है, क्या हम इसे गठिया कह सकते हैं या फिर इसे आर्थराइटिस का एक रूप कहा जा सकता है?
जी, अ, पहले गाउट क्या है? गाउट एक टाइप ऑफ अर्थराइटिस ही है या गठिया ही है, लेकिन इसके कॉजेज़ या मैनिफेस्टेशंस थोड़े स्लाइटली डिफरेंट होते हैं compare to other arthritis. So gout mainly एक मेटाबॉलिक डिजीज़ है। That means gout होता है क्यों? क्योंकि कोई भी डिफेक्ट इन प्यूरिन मेटाबॉलिज्म जो बॉडी में होता है, प्यूरिन एक तरह का प्रोटीन है जो हमारे डीएनए जेनेटिक मटेरियल में पाया जाता है। तो वो बॉडी में फॉर सम रीज़न अगर बिल्डअप हो जाता है, हमारे ब्लड में बहुत ज़्यादा उसकी अमाउंट बढ़ जाती है, then वो धीरे धीरे डिफरेंट जॉइंट्स में डिपॉजिट होने लगते हैं और उसके बाद बहुत सीवियर पेन होता है पेशेंट को, एपिसोडिक, बहुत severe pain with fever, swelling joints का, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। सो ये हो सकता है पेशेंट को। सो जनरली ये मोनो आर्टिकुलर, that means एक ही जॉइंट इन्वॉल्व हो सकता है या फिर मोर देन वन और टू जॉइंट्स भी इन्वॉल्व हो सकते हैं। बट ये लाइक अदर अर्थराइटिस ना डीजेनरेटिव है जैसे ऑस्टियोआर्थराइटिस है जो एज होने पर होता है, मोस्टली लोगों को होता है, ना ही वैसा है, ना ही ऑटो इम्यून है, ये मेटाबॉलिक डिजीज़ है।
जी, गाउट कितने प्रकार का होता है?
देखिए, गाउट के प्रेजेंटेशंस डिफर करते हैं। गाउट के टाइप्स इन जनरल नहीं है। उसके presentations in the sense patient को एक्यूट गाउट हो सकता है, that means बहुत सीवियर मैनिफेस्टेशन ऑफ गाउट। देखिए, गाउट के लिए एक वेरी इंपॉर्टेंट मैनिफेस्टेशन पेशेंट का यूरिक एसिड हाई होना चाहिए। सो पेशेंट का यूरिक एसिड लेवल बॉडी में हाई होगा तभी वो यूरिक एसिड क्रिस्टल्स जो डिफरेंट जॉइंट्स में डिपॉजिट होंगे। सो, कभी कभी पेशेंट को क्या होता है, asymptomatic hyperuricaemia, that means uric acid high होगा बट पेशेंट को कोई सिम्टम नहीं होता है। सो, उनका uric acid can be nine ten but no symptoms. तो वो होता है एक तरह का गाउट जो एसिम्टोमेटिक है। एक्यूट गाउट जिसमें पेशेंट को बहुत सडनली रात को बहुत सीवियर कोई भी एक जॉइंट, यूजुअली पैर के जॉइंट्स, बहुत सीवियर पेन होगा, may be one week with और विदाउट ट्रीटमेंट भी ठीक हो जाता है, then again it may get normalised. So वो वो एक प्रेजेंटेशन होता है। थर्ड टाइप ऑफ प्रेजेंटेशन होता है जिसको पेशेंट को chronic, that means all the time patient को किसी पर्टिकुलर जॉइंट में मोर और लेस इन्फ्लेमेशन, पेन एक्सेट्रा हमेशा रहते हैं। सो, ये प्रेजेंटेशंस ऑफ गाउट है।
जी, आपने हमें बताया तीन प्रेजेंटेशन या दो, एक्यूट और क्रोनिक, जिसे हम हिंदी में कहते हैं अल्पकालीन या दीर्घकालीन भी कह सकते हैं। इनमें से कौन सा ज़्यादातर एक्यूट या क्रोनिक इस बीमारी में देखा जाता है लक्षण?
जनरली हम देखते हैं कि पेशेंट को मे बी पेशेंट को पता भी नहीं होता उनका यूरिक एसिड हाई है, या उनको जिनको ऑलरेडी पता है कि उनका यूरिक एसिड हाई है, नॉर्मली उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होता। एक दिन अचानक से मे बी कोई पर्टिकुलर डाइट के बाद, नॉन वेज, रेड मीट और अल्कोहल कंजम्पशन के बाद सडनली उनको बहुत, और without any reason also sometimes suddenly किसी भी एक जॉइंट में बहुत सीवियर पेन हो जाना, ओके, सो सडनली ऐसे होने लगता है। सो ये बहुत कॉमन मैनिफेस्टेशन है। So just like I already said, so कभी कभी पेन किलर पेशेंट अपने आप ले लेते हैं, इसके बाद वो ठीक भी हो जाता है। कभी कभी बहुत सीवियर होता है कि पेशेंट को डॉक्टर के पास जाना पड़ता है और वो ठीक हो जाता है, then patient has a normal period, जब पेशेंट नॉर्मल रहता है। सो, ये सबसे कॉमन मैनिफेस्टेशन ऑफ गाउट है जो एपिसोडिक एक्यूट अटैक्स।
जी, यूरिक एसिड की बात हमने की। कहते हैं कि जब जोड़ों में यूरेट क्रिस्टल जमा होता है तब गाउट की शिकायत ज़्यादा होती है। ये यूरिक क्रिस्टल कैसे बनता है?
जी, गाउट एक क्रिस्टल डिपोजिशन डिजीज़ है जिसमें क्रिस्टल हमारे जॉइंट्स में डिपॉजिट होते हैं, उन्हीं के वजह से पेन, इन्फ्लेमेशन, एवरीथिंग होता है। So gout different types of crystal deposition diseases भी है, जैसे स्यूडो गाउट भी है। सो गाउट में क्या होता है, इसमें एमएसयू और monosodium urate crystals, that means uric acid के क्रिस्टल्स बोन हमारे डिफरेंट जॉइंट्स में या जॉइंट के डिफरेंट स्ट्रक्चर्स में डिपॉजिट होने लगते हैं। अब वो क्यों बनते हैं?
लाइक I said कि यूरेट ये एक एंड प्रोडक्ट है प्रोटीन मेटाबॉलिज्म का, मेनली प्यूरिन मेटाबॉलिज्म का एक एंड प्रोडक्ट। हमारे बॉडी में हम जो भी खाते हैं वो ब्रेक डाउन होता है इनटू डिफरेंट थिंग्स, उससे डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें निकलती हैं और जो यूज़फुल पार्ट है वो बॉडी में यूज़ होता है बॉडी के न्यूट्रिशन के लिए, और जो यूजलेस पार्ट है वो जनरली एलिमिनेट हो जाता है यूरिन या स्टूल के तरीके। सो नॉर्मली ये यूरेट भी हम हम जो भी खाते हैं उसमें डिफरेंट प्रोटीनस सब्सटेंसेस में के एंड प्रोडक्ट के रूप में यूरेट भी फॉर्म होते हैं, यूरिक एसिड्स, बट वो हमारे एलिमिनेट हो जाते हैं थ्रू यूरिन एंड स्टूल और एक मिनिमल अमाउंट हमारे बॉडी में रह जाता है जो हमें जनरली कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करता। So that is the normal range. लेकिन जब भी अगर हमारे बॉडी में फॉर एनी रीज़न वो यूरेट नहीं निकल पा रहा है और फॉर सम रीज़न हमारे बॉडी में वो ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहा है, वो डाइटरी कॉज हो सकता है और एनीथिंग, और हमको कुछ ऐसी डिजीजेस है उस डिजीज़ प्रोसेस की वजह से कोई दूसरे डिजीजेस लाइक या कोई हम मेडिकेशन ले रहे हैं, हम कोई medicine like certain TB medicine, हम कभी बीपी की दवाइयाँ ले रहे हैं, उन बीपी की दवाइयों की वजह से हमारे बॉडी में ये यूरेट लेवल बढ़ सकता है। सो, कुछ कुछ मेडिसिन ऐसे होते हैं जो किडनी से एक्सक्रीशन बंद कर देते हैं, that means urine के थ्रू उसका और स्टूल के थ्रू उसका एक्सक्रीशन कम कर देते हैं। कुछ होते हैं बॉडी में जनरली यूरिक एसिड का प्रोडक्शन बढ़ा देते हैं। सो सिंपली मेडिसिन इंड्यूस्ड भी ये हो सकता है। So it can be diet diet induced. Basically the causes जिसकी वजह से यूरिक एसिड बॉडी में ज़्यादा इधर बन रहा हो और जो बन रहा है वो निकल नहीं रहा, तो these are the common causes. So ये हो सकता है dietary cause, like generally non veg, red meat specifically. So non veg, red meat, fish वगैरह, फिश एग्स, वेजिटेरियन सोर्सेज में green leafy vegetables like palak, broccoli etcetera, tomato, brinjal, ये सब कॉमन चीज़ें हैं। सेकेंडली फ्रुक्टोज कंटेनिंग या फिर शुगर इन जनरल, शुगर बहुत ज़्यादा बढ़ाता है, फ्रुक्टोज कंटेनिंग ड्रिंक्स या कॉर्न सिरप वगैरह, सो ये और प्रिजर्वेटिव्स एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये हमारे बॉडी में यूरिक लेवल बढ़ाते हैं।
जी, हम आपसे समझना चाहेंगे कि गाउट के सिम्टम्स के बारे में, इसका पहला संकेत क्या होता हो सकता है?
जी, Gout एक ऐसा डिजीज़ है जिसमें कंपेयर टू अदर अर्थराइटिस बहुत ही सीवियर पेन होता है पेशेंट को। सो, जहाँ ऑस्टियोआर्थराइटिस में पेशेंट को, जो नी ऑस्टियोआर्थराइटिस कॉमनली होता है, पेशेंट को माइल्ड पेन, बॉदरिंग पेन रहता है। इसमें पेशेंट को बहुत ही शार्प, because जो यूरिक क्रिस्टल्स है these are needle shaped crystals, so वो जॉइंट में रहते हैं, तो उन पेशेंट को बहुत ही शार्प एंड सीवियर पेन होता है। In fact many a times patient बोलेंगे कि अगर स्पेशली uh, रात को ये ज़्यादा होता है तो patient can tell, come and tell कि ब्लैंकेट या बेडशीट रब होने से भी जॉइंट के अगेंस्ट मुझे पेन होता है, that means छूने से भी पेन होता है।
सो मूवमेंट नहीं कर पाएंगे, वो जॉइंट स्वेलिंग हो जाएगा, सूजन हो जाएगा, रेड हो जाएगा, पेशेंट को फीवर भी आ सकता है। सो पेशेंट को फीवर, कोई भी एक या दो joint pain, usually most commonly affected joint होता है जो हमारा फर्स्ट मेटाटार्सल, that means जो हमारे बिग टो का जो फर्स्ट जॉइंट है वो मोस्ट कॉमनली अफेक्टेड है। Ankle joint, knee joint, elbow joint, other small hand joints, ये भी इन्वॉल्व हो सकते हैं। तो basically joint swelling, redness, severe joint pain, ये बहुत क्लासिकल फीचर्स है विद गाउट।
जी डॉक्टर साहब, आपने जो सिम्टम्स बताए, कुछ लोगों को साल भर में कई बार गाउट के ऐसे ही संकेत महसूस होते हैं, तो ये बार बार होने वाला गाउट क्या है?
देखिए, एक चीज़ होता है हाइपरयूरिसीमिया, that means जिनको यूरिक एसिड लेवल हाई रहता है हमेशा ही, और एक होता है गाउटी अर्थराइटिस। हर पेशेंट जिसका यूरिक एसिड हाई है उसको ज़रूरी नहीं है कि गाउटी अर्थराइटिस हो। सो, बहुत लोगों का यूरिक एसिड हाई रहता है सेवन एट नाइन में भी, लेकिन उन्हें कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं होता, या इवेंचुअली सडनली उनको भी हो सकता है प्रॉब्लम। सो बॉडी में एक बेस लेवल पे यूरिक एसिड रहता है, हमारा बॉडी उसके साथ उसको लाइक I said urine या स्टूल के साथ एक्सक्रीट करता रहता है या स्वेटिंग एक्सेट्रा के साथ। बट कभी कभी फॉर सम रीजंस अगर वो नॉर्मल एक्सक्रीशन हम हैम्पर कर ले से, या कोई डाइटरी इंटेक, लाइक किसी दिन किसी पार्टी में बहुत हैवी अल्कोहल कंजम्पशन हुआ, smoking is also risk factor, या बहुत हैवी नॉन वेज डाइट लिया, red meat etcetera, mutton etcetera, तो इसके बाद वेरी कॉमनली पेशेंट को अटैक्स आते हैं। या फिर कोई medication, they are known medication जो they are known to cause hyperuricemia, that means वो बॉडी में यूरिक एसिड सर्ज करते हैं, अचानक से यूरिक एसिड लेवल बढ़ जाते हैं, तो वो पेशेंट को हो सकता है। लेकिन कभी-कभी इनमें से कोई भी फैक्टर नहीं भी हो सकता है, कोई डाइटरी पेशेंट ने कुछ किया ही नहीं, सब मेंटेन करे, कोई ड्रग्स भी ऐसा नहीं लिया या कुछ भी ऐसा नहीं हुआ, फिर भी पेशेंट को बिना any cause, just because our body, it depends on how our body is handling the urate, how it is excreting it. अगर बॉडी में थोड़ा डिहाइड्रेशन है then also uric acid may rise sometimes, और कुछ नहीं किसी दूसरे डिजीज़ के वजह से, like diabetes, hypertension, kidney disease patients, because वो यूरिक एसिड को एक्सक्रीट नहीं कर पाएंगे, so these patients can also have hyperuricemia and eventually end up having gouty arthritis.
जी, क्या ओबेसिटी या मोटापा भी इसका एक कारण हो सकता है?
जी, ये सब रिस्क फैक्टर्स है, like I said, diabetes, hypertension, obesity. Obesity is a very prominent risk factor for gouty arthritis. So patient, obese patient are at a high risk of developing कोई भी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर जिनको ऑलरेडी है, हाइपोथायरॉयडिज्म एक्सेट्रा, डिसलिपिडीमिया, जिनके कोलेस्ट्रॉल वगैरह हाई हैं, वो सब एट रिस्क है ऑफ डेवलपिंग गाउटी अर्थराइटिस।
जी, हमने ये समझा कि गाउट में यूरिक एसिड का काफ़ी बड़ा रोल रहता है, तो किन पदार्थों के सेवन से यूरिक एसिड का स्तर बढ़ सकता है?
ओके।
डाइटरी मैंने ऑलरेडी बोला, mainly non veg non vegetarian sources, they are very high in urate levels. Diet Jin patient को गाउटी अर्थराइटिस है हम उनको लो प्यूरेट डाइट लेने को बोलते हैं। Generally all kind of proteins थोड़ा अवॉइड करने को बोलते हैं, बट प्रोटीन के भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं। सो प्यूरिन जो प्रोटीन होता है वो लो होना चाहिए। सो नॉन वेज सोर्स में रेड मीट, सो मटन वगैरह, सो चिकन खा सकते हैं but that has to be reduced. Fish, fish eggs specifically, then non liver, okay, so जो नॉन वेजिटेरियन सोर्स में लिवर है, चाहे चिकन हो मटन हो, that is a very high source of purine. Secondly vegetarian sources में I already said broccoli, spinach, palak वगैरह या other green leafy vegetables, fructose containing drinks, दाल में हमारे राजमा, मसूर दाल वगैरह। So generally gouty arthritis patient को मसूर दाल is considered safe compare to other dal. Rajma, chole, beans, ये सब अवॉइड करना पड़ता है। Then sugar, fructose containing drinks जो हमारे कोक वगैरह होते हैं, सोडा, ये सारे ड्रिंक्स, ये सब भी अवॉइड करना।
किन टेस्ट के द्वारा गाउट का पता लगाया जा सकता है?
जी, बहुत ही सिंपल टेस्ट है। हम एक ब्लड टेस्ट करते हैं फॉर यूरिक एसिड, जो रूटीन चेकअप में भी करते हैं, और स्पेसिफिकली उसके थ्रू हम बॉडी में यूरिक एसिड लेवल का पता लगा सकते हैं। सेकेंडली, कभी कभी पेशेंट को यूरिक एसिड हाई हो सकता है, बट कुछ दूसरे तरह का अर्थराइटिस भी हो सकता है। सो, अगर हमें डाउट है तो हम जॉइंट से ही फ्लूइड निकाल के उसको स्टडी कर सकते हैं टू कंफर्म गाउटी अर्थराइटिस।
जी श्रोताओं, इस समय आप Akashvani की पूर्वोत्तर सेवा से जुड़े हैं और सुन रहे हैं हम स्वास्थ्य संबंधित हमारा साप्ताहिक कार्यक्रम डॉक्टर से मिलिए। आज इस कार्यक्रम का विषय है गाउट। यदि आप भी इस विषय पर किसी भी प्रकार का प्रश्न पूछना चाहते हैं तो हमारे स्टूडियो के टेलीफोन नंबर शून्य तीन छः चार two five zero two zero one पर कॉल कर डॉक्टर साहिबा से बात कर सकते हैं। हेलो, हेलो,
जी नमस्कार सर।
हाँ बोल, हेलो।
हाँ जी सर नमस्कार। और डॉक्टर साहब को मेरी ओर से नमस्कार। मैं उमिया तिवारी बोल रही हूँ से।
ओके, नमस्कार।
नमस्कार जी। मेरा सिंपल सा सवाल है कि गाउट ना होने के लिए लिए क्या क्या सतर्कता होना अवलंबन करना चाहिए, बरतना चाहिए?
जी देखिए, जैसे जो डाइटरी रेस्ट्रिक्शंस, जो मैंने डाइटरी कॉजेज़ बोले हैं, जो हाई सोर्स प्यूरिन फ़ूड है और या प्रोटीन रिच फ़ूड है, वो थोड़ा हमको अवॉइड करना पड़ता है। प्लस अगर हमको पता है कि हमारे फैमिली में बहुत लोगों को यूरिक एसिड ऑलरेडी हाई है तो ये हमारे लिए और ज़रूरी हो जाता है कि हम वो डाइटरी रिस्ट्रिक्शंस फॉलो करें। रेड मीट वगैरह कम करें, जो vegetarian sources of high purine है वो जो मैंने ऑलरेडी बोला है, वो सब फॉलो करें। पानी बहुत ज़्यादा पिए। कभी कभी हम सिंपली हमारा वाटर कंजम्पशन कम होता है, उसकी वजह से भी हो सकता है, सो हम पानी ज़्यादा पिए। Then specially अगर गर्मियों में है dehydration can also be one of the cause अगर हम, हमको ऑलरेडी यूरिक एसिड हाई है या होने के चांसेस भी हैं तो डॉक्टर को हम हमेशा किसी भी दूसरे डिज़ीज़ के लिए जब दिखाएँ तो ये इन्फॉर्म करें कि ऑलरेडी वो है। या कोई भी दवाई विदाउट प्रिस्क्रिप्शन हम ना खाएँ। और लाइक I said बहुत फैमिलीज़ में ये रन होती है तो अगर आपके फैमिली में ये रन होती है तो आपको ये और ज़्यादा स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। Plus we have to make sure कि आपका स्टूल या लैट्रिन हमेशा क्लियर हो।
जी डॉक्टर साहब, आपने जो हमारी श्रोता अभी हमसे जुड़ी थी, इनके प्रश्न का जवाब दिया और उसी उसी से जुड़ता मैं एक प्रश्न आपसे पूछना चाहता हूँ। आपने वैसे बताया हमें, लेकिन कितने चांसेस रहते हैं कि यदि परिवार में किसी को यह बीमारी है तो अन्य भी इसके संपर्क में आ सकते हैं? मतलब मेरा कहने का मतलब ये है कि क्या गाउट की बीमारी को जेनेटिक कह सकते हैं?
ये not most of the gout genetic नहीं होते हैं। बट अगर आपको फैमिली हिस्ट्री है that means आपके फैमिली में आपके फादर ब्रदर सिस्टर मदर या
डॉक्टर साहब, एक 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 मिनट, एक कॉलर हमसे जुड़ रहे हैं। हेलो।
हेलो।
जी, हेलो।
जी सर नमस्कार। और डॉक्टर साहब आपको भी मेरा नमस्कार।
जी नमस्कार।
मैं उत्तम कुमार भगत बोल रहा हूँ पाकुड़ झारखंड से।
ओके।
मेरा एक सवाल था जैसे कि आप बता रही थी कि यूरिक एसिड बढ़ने के बाद जो सिम्टम है तो उसमें क्या वो जो आपका सूजन भी होता है क्या? सूजन होने के बाद भी मतलब कुछ इसका सिम्टम है क्या?
जी जी। आपकी जिस भी जॉइंट में अफेक्टेड है उसमें आपको बहुत ही ज़्यादा पेन बहुत सीवियर पेन होगा साथ में सूजन स्वेलिंग भी बहुत स्वेलिंग भी उसका एक हॉलमार्क है। वो जगह बहुत लाल हो जाती है आपको छूने से भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा पेन होता है आप मूव नहीं कर पाएँगे कुछ दिनों के लिए सो ये रहता है। ये एक्यूट गाउट के सिम्टम्स है लेकिन क्रॉनिक में आपको मे बी उस एक जॉइंट में हमेशा थोड़ा बहुत पेन रह लगेगा। विथ कभी कभी स्वेलिंग हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है क्रॉनिक स्टेज। जी।
जी, धन्यवाद उत्तम जी। डॉक्टर साहब, इनके जुड़ने से पहले हम बात कर रहे थे क्या ये बीमारी को हम जेनेटिक कह सकते हैं?
जी इसका एक वेरिएंट होता है जो जेनेटिक होता है। That means अगर कोई भी जेनेटिक डिफेक्ट है इन प्यूरिन मेटाबॉलिज्म तो अगर वो जीन सेंस ये पास होगा फैमिली में तो तब होता है। तो बहुत रेयरली हम देखते हैं कि एक ही परिवार में सारे बच्चों को है। बहुत यंग चिल्ड्रन है, सबको very high uric acid level है, या पेरेंट्स को भी है, बच्चों को भी है तो ये जेनेटिक लिंक होता है। But most of the hyperuricemia या गाउट जेनेटिक नहीं होते हैं बट आपके फैमिली हिस्ट्री में है तो आपको बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपको हो।
जी, इस केस में हमें सावधानियाँ बरतनी चाहिए।
जी।
जी, डॉक्टर साहब, और एक एक चीज़ हम समझना चाहेंगे। एक शब्द गाउट की बीमारी से जुड़ा अक्सर सुनने को मिलता है, हाइपोथायरॉयडिज्म, ये क्या है तथा गाउट में इसका क्या रोल है?
हाइपोथायरॉयडिज्म भी एक मेटाबॉलिक एक एंडोक्राइनल डिसऑर्डर है। ये भी एक metabolic like I said most gouty arthritis का रिस्क फैक्टर्स होता है जिनको ऑलरेडी कोई भी मेटाबॉलिक डिजीज हो। उसमें that includes diabetes hypertension obesity heart disease and thyroid diseases also so hypothyroidism एक एंडोक्राइनल डिसऑर्डर है जहाँ पे हमारे thyroid gland enough hormone thyroxine hormone release नहीं कर पाते हैं। तो इसकी वजह से हमारे बॉडी में different all kind of metabolic functions थोड़े अबनॉर्मल हो जाते हैं। सो इंक्लूडिंग डाइजेशन एवरीथिंग तो उसमें उसमें यूरिक एसिड हाई भी एक रिस्क फैक्टर है not necessary
जी, पुराने ज़माने में गाउट की बीमारी को राजाओं की बीमारी या यूँ कह लें अमीर आदमी की बीमारी कहते थे, परंतु आज ये बीमारी अमीर और गरीब में कोई भेदभाव नहीं करती। ऐसा क्यों हो रहा है? क्या कोई कि कोई भी, हर कोई इसके संपर्क में आ जा रहा है?
पहले इसको शायद रिच मैन्स डिजीज़ इसलिए बोलते थे क्योंकि जो भी डाइट मैंने बोला, जो बहुत प्यूरिन रिच डाइट है, वो जनरली एक्सपेंसिव चीज़ें हैं रेड मीट वगैरह या फ़िश हो या जो पालक वगैरह so not everybody eats them हर कोई नहीं कर पाता तो जिनको एक अबव बेसिक इनकम है, वो लोग खा सकते हैं। सो सिंस नॉन वेज वगैरह usually high rich income status में ज़्यादा देखा जाता है सो मे बी that's why लेकिन आजकल एवरीबडी ग्लोबलाइजेशन है everybody is expose to everything plus आजकल we don't have to buy rich things अगर हम वेजिटेरियन हैं तो भी हमको हाइपर यूरिसीमिया बहुत ईजिली हो सकता है क्योंकि दूसरे सोर्सेज हैं like the different types of preservatives जो हमारे खाने में यूज़ होते हैं। हम शुगर इतना ज़्यादा कंज्यूम करते हैं, हम फ्रुक्टोज कंटेनिंग ड्रिंक्स जो हम बाज़ार में इतने सारे ड्रिंक्स फ्रूट जूसेस के नाम पे लेते हैं, वो सब कॉर्न स्टार्च कॉर्न सिरप हम जो भी खाना खाते हैं उसका gravy is made out of corn starch so because of that we हम सभी प्रोन हैं। सो अभी ये कोई डिफ्रेंसिएशन नहीं है between rich and poor everybody can get the disease
ji, doctor साहब, कार्यक्रम के शुरुआत में आपने हमें बताया कि अगर व्यक्ति कोई अन्य बीमारी से ग्रसित है, आपने बताया कि किन किन बीमारी से ग्रसित व्यक्ति गाउट की चपेट में आ सकता है, लेकिन क्या गाउट, जिसे गाउट हुआ है, वो अन्य किस बीमारियों की चपेट में आ सकता है?
जी, जिनको गाउट बहुत ज़्यादा होता है और जो नॉर्मल गाउट के ट्रीटमेंट से जिनको ज़्यादा रिलीफ नहीं मिलता, that means persistent बहुत high level of uric acid अगर हमारे बॉडी में हो इवेंचुअली, तो चांसेस है कि हमको किडनी स्टोन्स हो जाए, यूरेट स्टोन्स हो जाए किडनी में ही, अगर blood level of uric acid is very high. कभी कभी हमको उसके वजह से किडनी डिजीजेस हो सकते हैं। सो हमको chronic kidney disease just because of hyperuricemia हो सकता है। ये दोनों वेज काम करता है। हमको सिर्फ किडनी डिजीज़ के वजह से भी यूरिक एसिड हाई हो सकता है और बहुत हाई यूरिक एसिड के वजह से भी हमको किडनी डिजीज़ हो सकता है। सेकेंडली, जो गाउट के वजह से हमको कभी कभी इन्फेक्शंस हो सकता है, लाइक जिस भी जॉइंट में गाउट या यूरिक एसिड क्रिस्टल्स डिपॉजिट है, इवेंचुअली वो स्वोलन हो जाते हैं। कभी कभी वो बहुत हार्ड हो जाते हैं, बहुत सारे क्रिस्टल्स एक जगह जमा होके हार्ड हो जाते हैं, फिर वो वैसे ही रह जाते हैं हार्ड होके। So those are nothing but urate deposit deposited urate crystals. So कभी कभी वो फट जाते हैं, उनमें इन्फेक्शन हो जाता है, एब्सेस फॉर्म हो जाता है। सो ये सब हो सकता है। हम उसको टोफाई बोलते हैं, तो वो टोफाई कभी कभी फट जाते हैं, इन्फेक्शन हो सकता है उसमें, एब्सेस, पस डिस्चार्ज वगैरह हो सकते हैं। सो ये बहुत कॉमन ही है।
जी, तो डॉक्टर साहब ऐसे में क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए? सपोज़ किसी को गाउट हो गया और उसका स्वेलिंग आ गई पाँव में या टो में स्वेलिंग है और वो न फटे, और उसके लिए हमें क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए?
देखिए, because ये डिजीज़, ये जॉइंट्स मोस्टली पैर के जॉइंट्स में ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं, यूजुअली पैर के टोज़ में। सो हमको foot care, proper foot care बहुत ज़रूरी है। प्लस जब भी हमको कोई फर्स्ट साइन ऑफ टॉफाई दिखे, that means first sign कहीं पे कोई वाइट कलर का नोड्यूल जैसा फॉर्म हो रहा है, वाइट कलर का हार्ड कोई चीज़ हमको पैर में लग रहा है जहाँ पे पहले हमको दर्द था, तो हमको इमीडिएटली डॉक्टर के पास जाना चाहिए। हमको कुछ यूरेट लोअरिंग ड्रग्स लेने पड़ेंगे या प्रॉपर फुट केयर लेना पड़ेगा। कभी कभी बहुत सीवियर केसेस में सर्जिकल इंटरवेंशन भी ज़रूरत पड़ सकती है। तो ये हमको बेसिक चीज़ें करनी है, क्लीनलीनेस एंड फुट हाइजीन।
जी, अब बात करते हैं आयुर्वेद की। डॉक्टर साहब, आप आयुर्वेद से जुड़ी हैं, तो हम आपसे समझना चाहेंगे कि गाउट का आयुर्वेद में कितना सटीक इलाज है?
देखिए, गाउट एक क्रॉनिक डिजीज़ है, क्योंकि ये पेशेंट को ये रहता ही है, मेडिसिन से कम होगा फिर से पेशेंट को इवेंचुअली राइज हो ही जाता है। सो, ऐसे डिजीज़ के लिए Ayurveda is always a good option. Plus many times हम देखते हैं कि पेशेंट को बहुत हाई यूरिक एसिड है, गाउट है, patient already on allopathic urate lowering drugs हैं, बट फिर भी पेशेंट को फ्लेयर्स आते हैं, that means acute attacks आते हैं।
तो ऐसे कंडीशंस में Ayurvedic medicine, not just medicine, हमारे पास कुछ थेरेपीज़ भी ऐसे होते हैं जहाँ पे हम कुछ ब्लड लेटिंग वगैरह करते हैं, कुछ ब्लड निकालते हैं डिफरेंट प्रोसीजर्स से, उसके थ्रू पेशेंट को बहुत सालों तक या बहुत महीनों तक बिना किसी एक्यूट अटैक के रह सकते हैं। सो, आयुर्वेद में मेडिसिन्स एंड सम प्रोसीजर्स या थेरेपीज़ हमारे पास हैं जो एक्यूट एंड क्रॉनिक गाउट दोनों में ही बहुत अच्छा काम करते हैं। आयुर्वेद में गाउट के लिए बेस्ट बताया गया है गिलोय को, that means Tinospora cordifolia, जो लोकली बहुत लोग यूज़ करते हैं। So that is said to be the best medicine for gouty arthritis. So Ayurveda में हम जनरली इसके लिए बहुत थोड़ा long term treatment, but there is a full proof treatment for gouty arthritis as well.
तो गाउट के पेशेंट आते हैं आपके पास आयुर्वेद में, तो उनका ट्रीटमेंट के लिए हॉस्पिटलाइजेशन ज़रूरी है?
बहुत बहुत ज़्यादा। डिपेंड्स कि किस स्टेज में आए हैं। जनरली ये ओपीडी बेसिस पे ट्रीटमेंट हो जाता है। अगर ये प्रोसीजर भी हम ओपीडी बेसिस पे करा सकते हैं, जिनको हमको बहुत फ्रीक्वेंट सेटिंग्स चाहिए या फ्रीक्वेंट हम कुछ और करें, कोई पंचकर्म प्रोसीजर करा रहे हैं, तभी हम हॉस्पिटलाइज करवाते हैं, अदरवाइज ये ओपीडी बेसिस पे हो जाता
जी, आयुर्वेद योग को काफ़ी महत्व देता है, तो इस बीमारी का योग से कुछ, योग में योग का कुछ योगदान रहता है इस बीमारी के क्योर करने में?
है। देखिए, जैसे मैंने बोला, डायरेक्टली आपको अगर एक्यूट जॉइंट पेन हुआ है because of gout, उस टाइम पे आप योगा कर ही नहीं पाएंगे क्योंकि आपको पूरा रिस्ट्रिक्शन ऑफ मूवमेंट होगा। बट जनरली टू अवॉइड कि आपको एक्यूट फ्लेयर्स ना हो, और ये एक मेटाबॉलिक डिजीज़ है, सो आयुर्वेद में सभी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स के लिए योगाज मेंशन्ड है, सो that आपका पूरा मेटाबॉलिक फंक्शन बॉडी में, आपका अगर यूरिन स्टूल वगैरह सब कुछ नॉर्मल होता रहे, सो आपको रिलेटिवली कम चांसेस होते हैं फ्लेयर्स के। सो इस इन सब चीज़ों के लिए या बाकी आपका सारा मेटाबॉलिक चीज़ें ठीक रहे, उसके वजह से उसके लिए हम रेगुलरली योगा कर सकते हैं। That will indirectly help in gouty arthritis also.
Ji doctor साहब, स्टडीज़ बताती हैं कि मेल और फीमेल की तुलना में पुरुषों को ये बीमारी अधिक होती है, तो क्या ये फूड हैबिट्स की वजह से है या क्यों पुरुषों को ज़्यादा बीमारी होती है?
एक्चुअली ये जनरली देखा जाता है मिडिल एज में होता है ये डिजीज़, लाइक सम से thirty to fifty years age group में, एंड मेल को ज़्यादा होता है। फीमेल को भी होता है, बट जनरली फीमेल को पोस्ट मेनोपॉजल सिम्टम्स आते हैं। That means maybe uric acid high रहा होगा, बट जो सिम्टम्स आना शुरू होते हैं वो पोस्ट मेनोपॉज के बाद होते हैं। बट मेन में देखा जाता है कि ये थोड़ा ज़्यादा पाया जाता है। It can be related, like I said, इसके कोई डेफिनेट कोई कॉज नहीं है इसका कि क्यों मेल में ज़्यादा होता है। One of the reason is male indulgence into alcohol etcetera ज़्यादा होता है सोसाइटी में, so that can be one of the cause. लेकिन बाकी कोई डेफिनेट कॉज नहीं है कि as to why male get it more.
Doctor साहबा, आज की इस लाइफस्टाइल जो हमारी बन चुकी है, तो हम फिर बात करेंगे फास्ट फूड की ही। लोग फास्ट फूड्स की तरह काफ़ी ज़्यादा आकर्षित हैं, तो ऐसे में क्या सावधानियां बरतनी चाहिए खाने पीने में?
देखिए, not for this disease, for any disease, बाहर का खाना जितना हो सके कम करना। And fast food, it's the name itself is faulty. जो चीज़ इतने फास्ट बन जाता है, it can never be healthy. So so any none of the fast food are healthy. That's why they are good. Anything that is tasty is generally not so healthy. So all kind of fast foods they get ready so quickly, क्योंकि उनमें कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ फ्लेवरिंग एजेंट्स डाले जाते हैं, कुछ एम एस जी वगैरह जो कॉमनली सारे नूडल्स वगैरह में यूज़ होते हैं, सो ये सब होते हैं। इन सब के हमारे नोन हेल्थ साइड इफ़ेक्ट्स हैं, नोन हेल्थ साइड इफ़ेक्ट्स हैं जो मिनिमम क्वांटिटी में अप्रूव्ड है by F D A to be used in food articles, पर उनको जितना हो सके हमें कम खाना चाहिए, जितना हो सके। Fruit juices, आंवला जूसेस, एलोवेरा जूस जो आजकल लोग बहुत ज़्यादा लेते हैं, जामुन जूस टू स्टे हेल्दी, जो पैक्ड आते हैं। सो इससे बेटर ऑप्शन होता है हमेशा अगर हम फ्रेश फ्रूट जूसेस ले, फ्रेश आंवला ले, फ्रेश आंवला जूस या एलोवेरा वगैरह ले। वो सब में प्रिजर्वेटिव्स होते हैं, कितने परसेंट ऑफ आंवला और एलोवेरा है we don't know that. So in the name of health supplements also आजकल बहुत मार्केटिंग है, सो हमको बहुत अवेयर होना चाहिए और एक बार अपने जो भी फिजिशियंस हैं उनसे एक बार कंसल्ट करके हमें लेना चाहिए।
जी Dr Rehana parveen, आपने काफ़ी अच्छी तरह से हमें समझाया गाउट होने के कारण, गाउट, गाउट की बीमारी में क्या प्रिकॉशन रखना है, इसके सिम्टम्स, इन सभी के बारे में आप हमारे स्टूडियो में आई और आपने इस कार्यक्रम में शिरकत करते हुए हमें, हमारे और हमारे श्रोताओं के सवालों के जवाब दिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो श्रोताओं, ये थी हमारे इस सप्ताह की डॉक्टर से मिलिए की प्रस्तुति। आप हमारे इस कार्यक्रम को हमारे YouTube channel A I R N E N E S पर भी देख सकते हैं और आप अपने कमेंट्स या अपने सुझाव हमें यूट्यूब चैनल में दे सकते हैं। तो फिलहाल के लिए डॉक्टर से मिलिए यहीं पर संपन्न होता है। नमस्कार। लगाए रखे हैं एक फ़ोटो लूँगा, दूर से आई थी वो फ़ोटो, अपलोड कर रहा हूँ।